हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का, तो चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 मुख्य बड़ी खबरों को।
रांची में सेंगेल की जनसभा में बोले सालखन मुर्मू, जो सरना धर्म कोड देगा उसी को वोट देंगे आदिवासी। धार्मिक आजादी नहीं मिली तो 30 दिसंबर को भारत बंद का ऐलान। आदिवासी सेंगेल अभियान के सरना धर्म कोड जनसभा में झारखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल, ओडिशा, असम, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश से बड़ी संख्या में आदिवासी शामिल हुए। देश के 15 करोड़ आदिवासियों के लिए सरना धर्म कोड की मांग की। इस अवसर पर राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने कहा है कि संसद के शीतकालीन सत्र में भाजपा या कांग्रेस जो पार्टी सरना धर्म कोड की बात करेगी, आगामी लोकसभा चुनाव में देश के आदिवासी उस पार्टी को वोट देंगे। यदि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 15 नवंबर को उलिहातू दौरे में इसकी घोषणा करते हैं तो यह समर्थन भाजपा को जाएगा। उन्होंने कहा कि यदि आदिवासियों को उनकी धार्मिक आज़ादी नहीं मिलती है तो 30 दिसंबर को भारत बंद करेंगे। इन 50 दिनों में हर गांव-गांव में घूमकर इसे चुनावी मुद्दा बनाया जाएगा। हमें इस मुद्दे पर राजनीति और कूटनीति करनी होगी। कहे कि भारत में ही आदिवासी राष्ट्र की अवधारणा को धरातल पर उतारा जाए। जमीन विवाद में दो पक्षों में भीषण गोलीबारी, तीन लोग गंभीर रूप से जख्मी। पाकुड़ जिला के नगर थाना अंतर्गत शीतला मंदिर रोड स्थित किरासन तेल टंकी के पास दो पक्षों में जमीन को लेकर विवाद हो गया। विवाद इतना बढ़ गया कि जमकर गोलीबारी हुई। फायरिंग में तीन लोग जख्मी हो गए। घायलों की पहचान राम ठाकुर, विष्णु कर्मकार और शोभित ठाकुर के रूप में की गई है। उनको बेहतर इलाज के लिए पश्चिम बंगाल रेफर किया गया है। जैसे ही मामला नगर थाना पुलिस के संज्ञान में आया, वे दलबल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे और पुलिस ने घटनास्थल पर मौजूद लोगों से जानकारी ली। लोगों से पूछताछ के आधार पर पुलिस ने जानकारी दी है कि इंद्रनील चटर्जी द्वारा फायरिंग की घटना को अंजाम दिया गया है। पुलिस को छानबीन में आरंभिक तौर पर यह जानकारी मिली है कि शीतला मंदिर के पास एक प्लॉट को लेकर बीते कुछ दिनों से विवाद चल रहा था। फायरिंग की घटना इसी विवाद का नतीजा है। पुलिस इंद्रनील चटर्जी की गिरफ्तारी के लिए संभावित ठिकानों पर दबिश दे रही है। पुलिस ने भरोसा दिया है कि जल्द गिरफ्तारी होगी। झारखंड स्थापना दिवस पर सरकार का बड़ा उपहार, राज्य में एक रुपए किलो मिलेगी चना दाल। झारखंड स्थापना दिवस पर हेमंत सरकार लोगों को एक बड़ा उपहार देने जा रही है। स्थापना दिवस यानी 15 नवंबर से झारखंड में चना दाल एक रुपए किलो की दर से मिलेगी। 11 अगस्त को झारखंड कैबिनेट की हुई बैठक में आशय का निर्णय लिया गया था। अब राज्य के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने इस योजना की विधिवत शुरुआत की घोषणा कर दी है। खबरों में कहा गया है कि फिलहाल इस योजना का लाभ सभी नागरिकों को नहीं मिलेगा। एक रुपए किलो की दर से चना दाल उन्हीं लोगों को मिलेगा जो झारखंड खाद्य सुरक्षा योजना में लिस्टेड हैं। इस राज्य के पैंसठ लाख राशन कार्डधारियों को इस स्कीम का लाभ मिलने वाला है। वित्त मंत्री ने बताया है कि इस योजना के लिए झारखंड सरकार ने 500 करोड़ रुपए का बजट अलग से पारित कर दिया है। बता दें कि सीएम हेमंत सोरेन राज्य में गरीबों के लिए हेल्थ, शिक्षा और आवास से संबंधित योजनाओं पर खास फोकस कर रहे हैं। इस योजना को इसी कड़ी के रूप में लॉन्च किया गया है।
पंद्रह लाख के इनामी ने किया सरेंडर, खोले कई राज। चतरा में बुधवार को प्रतिबंधित संगठन भाकपा माओवादी के एक सदस्य ने सरेंडर किया है। इस नक्सली पर 48 जवानों की हत्या का आरोप है। अलग अलग थानों में बहत्तर मुकदमे दर्ज हैं और सरकार ने इस नक्सली पर 15 लाख का इनाम घोषित कर रखा था। गिरफ्तार नक्सली का नाम नवीन यादव है। वो भाकपा माओवादी संगठन के रीजनल कमेटी का सदस्य रहा है। यादव ने चतरा डीसी अब्बू इमरान, एसपी राकेश रंजन और अन्य जो है सीआरपीएफ अधिकारियों की मौजूदगी में सरेंडर किया है। पुलिस सरेंडर को साल के अंतिम महीनों में बड़ी सफलता बता रही है। मौके पर मौजूद अधिकारियों ने बताया है कि नवीन यादव ने सरकार की संशोधित आत्मसमर्पण नीति से प्रभावित होकर और पुलिस की रोज रोज की दबिश से परेशान होकर सरेंडर किया है। गौरतलब है कि झारखंड सरकार ने हाल ही में आत्मसमर्पण नीति में बदलाव किया है। इसके तहत सरेंडर करने वाले नक्सलियों को कानूनी राहत के साथ उनके पुनर्वास, उनके परिवार की देखभाल, भूमि और सरकारी नौकरी तक का प्रावधान किया गया है। यादव को सरेंडर करने के बाद सरकार की ओर से ये सभी सुविधाएं मिलेंगी। पोषण सखियों ने जेएमएम कार्यालय के समक्ष दिया धरना। समाहरणालय में अपनी मांगों को लेकर धरने पर बैठे स्वास्थ्यकर्मी। लंबे समय से पुनर्बहाली की मांग को लेकर आंदोलनरत पोषण सखियों ने बुधवार को जेएमएम कार्यालय के समक्ष धरना दिया। इस दौरान पोषण सखी संघ की प्रदेश महासचिव परमिला कुमारी भी मौजूद रही। धरने के दौरान पोषण सखियों ने हेमंत सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। पोषण सखियों के धरने की जानकारी जब सदर विधायक सुदिव्य कुमार सोनू को मिली तो वह भी धरनास्थल पर पहुंचे और उन्हें भरोसा दिलाया कि उनकी मांगों को वह जल्द ही विभागीय सचिव के समक्ष रखेंगे। सदर विधायक के इस आश्वासन पर पोषण सखी संघ की प्रदेश महासचिव परमिला कुमारी ने कहा कि यह आश्वासन पिछले कई माह से पोषण सखियों को मिल रहा है, लेकिन इस दिशा में कोई ठोस कार्रवाई नहीं हो रही है। हेमंत सरकार की ओर से उनकी मांगों पर कोई पहल नहीं की गई है। ऐसे में यदि आने वाले समय में सरकार उनकी मांगों को नहीं सुनती है तो पोषण सखी अगले विधानसभा सत्र के दौरान धरना देने को मजबूर होंगे। खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि आज सुबह साढ़े ग्यारह बजे लाइव आने वाले हैं, तो आप लोग इसमें बढ़ चढ़ कर जुड़े और खासकर जितने भी लोग एक लाख दस हज़ार गिववे में पार्टिसिपेट हुए थे वो ज़रूर से ज़रूर इसमें जुड़े, क्योंकि कल धनतेरस का दिन है। फाइनली कल जो है रिजल्ट का अनाउंसमेंट किया जाएगा और तिरपन लकी विनर को प्राइज़ दिया जाएगा। तो आज बात की जाएगी कि कैसे आपको प्राइज़ दिया जाएगा, कैसे लकी विनर को सेलेक्ट किया जाएगा, सारा कुछ जो भी डाउट होगा वो लाइव सेशन में हम क्लियर करने वाले हैं। तो आप लोग आज सुबह साढ़े ग्यारह बजे लाइव सेशन में जुड़ें और जो है इसका जो है लाभ उठाएं। धन्यवाद। खूंटी में जंगली भालू ने एक बच्चे को किया हमला। जरियागढ़ थाना क्षेत्र अंतर्गत जलंगा गांव में बुधवार को एक जंगली भालू ने बच्चे पर हमला कर दिया। भालू के हमले में 16 वर्षीय गोपाल हीरो घायल हो गया। जानकारी के अनुसार वह सुबह अपने घर से 100 मीटर दूर खेत में शौच के लिए गया हुआ था। इसी दौरान एक जंगली भालू ने उस पर हमला कर दिया। घायल होने के कारण गोपाल वहीं बेसुध होकर गिर पड़ा। आवाज सुनकर आसपास के लोग वहां पहुंचे। ग्रामीणों के हल्ला करने पर भालू जंगल की ओर भाग गया।
भालू के पंजे से गोपाल के पेट पर गहरे जख्म हो गए हैं। ग्रामीणों और परिजनों की मदद से उसे सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र कर्रा पहुंचाया गया, जहां चिकित्सकों ने उसका इलाज किया। इलाज के बाद उसे घर भेज दिया गया। घटना की जानकारी पाकर वन विभाग के कर्मी सीएससी कर्रा आए। उन्होंने घायल के परिजनों को तत्काल दो हजार रुपये सहायता राशि के रूप में दी। मौके पर वनरक्षी माइकल सुरिन व रश्मि कुमारी हेरो मौजूद थे। रांची में चांदी के गहने की चोरी के मामले में सुराग हासिल। रांची के लालपुर थाना क्षेत्र स्थित सिल्वर कॉलोनी नामक दुकान में 20 लाख के चांदी के गहने की चोरी के मामले में पुलिस को कुछ सुराग मिले हैं। उन पर पुलिस काम कर रही है। एफएसएल की टीम और सीसीटीवी फुटेज के आधार पर पुलिस ने सुराग हासिल किए हैं। ज्ञात हो कि शनिवार की रात दुकान का शटर काटकर लाखों की चोरी की गई थी। इस संबंध में दुकान के संचालक विनोद कुमार ने रविवार को लालपुर थाने में चोरी की प्राथमिकी दर्ज कराई है। आईएसआईएस के दो आतंकवादी झारखंड एटीएस की गिरफ्त में, डार्क वेब के जरिए थे संपर्क में। झारखंड एटीएस ने आईएसआईएस से जुड़े दो आतंकवादियों को गिरफ्तार किया है। ये गिरफ्तारियां हजारीबाग और गोड्डा में हुई है। एटीएस का दावा है कि गिरफ्तार दोनों आतंकवादी पाकिस्तान की खुफिया आतंकवादी संगठन आईएसआईएस के लिए काम कर रहे थे। आईएसआईएस के साथ संपर्क में रहने के लिए दोनों जो है आतंकवादी डार्क वेब का इस्तेमाल करते थे। बता दें कि डार्क वेब ऐसा डिजिटल वेब माध्यम है जिसकी गतिविधियों तक सामान्य डिजिटल जांच एजेंसियों की पहुंच कठिन होती है। एटीएस के मुताबिक दोनों आरोपी आतंकी इसी का फायदा उठाकर अपना नेटवर्क मजबूत करने में लगे हुए थे। गिरफ्तार आरोपियों के नाम आरिज हसनैन और नसीम हैं। एटीएस की ओर से मिली जानकारी में कहा गया है कि दोनों ही गिरफ्तारी मुखबिर की गुप्त सूचना के आधार पर हुई है। गिरफ्तार आरोपियों में से आरिज हसनैन को गोड्डा से और नसीम को हजारीबाग के कटकमसांडी से गिरफ्तार किया गया है। नसीम हजारीबाग के महातो टोला का निवासी है, वही आरोपी हसनैन गोड्डा के रहमत नगर का रहने वाला बताया जाता है। प्रशिक्षु बीएड छात्र छात्राओं ने जेएसईआरटी को सुनाई दिक्कत, बोले बहुत दूर जाना पड़ता है। बुधवार को झारखंड के अलग अलग बीएड कॉलेज के प्रशिक्षु छात्र छात्राएं सैकड़ों की संख्या में राजधानी रांची स्थित जेसीईआरटी कार्यालय पहुंचे। प्रशिक्षुओं की शिकायत है कि पाँच माह के अवलोकन और टीचिंग ट्रेनिंग के लिए जेसीईआरटी द्वारा जो स्कूल आवंटित किए गए हैं उनमें कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। प्रशिक्षुओं ने बताया है कि आवंटित स्कूल सुदूरवर्ती ग्रामीण इलाकों में हैं, जहां आने जाने का कोई साधन नहीं है। उन्हें इससे भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। प्रशिक्षु छात्र छात्राओं ने बताया है कि उन्हें जो स्कूल आवंटित किए गए हैं उनमें से कईयों की दूरी साठ किलोमीटर से भी ज़्यादा है। प्रतिदिन आवागमन में ही दो सौ तीन सौ रुपये खर्च हो जाते हैं। कई स्कूल जंगल और घाटी वाले इलाकों में हैं, जहां खासतौर पर महिला प्रशिक्षुओं के साथ अनहोनी की आशंका बनी रहती है। इनका कहना है कि जेसीईआरटी के फरमान की वजह से उन पर आर्थिक, मानसिक और शारीरिक बोझ पड़ता है। प्रशिक्षुओं ने कहा है कि गंभीर समस्याएं सामने रखने के बावजूद जेसीईआरटी के अधिकारी उनकी नहीं सुनते, वे दिक्कतों से हलकान हैं।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आप अभी तक एक लाख दस हजार गिव में रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो जल्द से जल्द इसमें रजिस्ट्रेशन कर ले, क्योंकि रजिस्ट्रेशन का जो लास्ट डेट है वो 9 नवंबर तक ही है। इसके बाद रजिस्ट्रेशन बंद हो जाएगा। एक हजार से ज्यादा लोग इसमें ऑलरेडी पार्टिसिपेट हो चुके हैं, तो आप इसमें चूक ना जाएं। और हाँ, ये रजिस्ट्रेशन बिल्कुल फ्री है, इसमें कोई भी पार्टिसिपेट हो सकते हैं। इसमें से किन्हीं तिरपन लकी विनर को एक लाख दस हजार तक का कैश रिवॉर्ड दिया जाएगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जहां पर आप क्लिक करके आप इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और हाँ, रिजल्ट का जो अनाउंसमेंट है वो धनतेरस के दिन यानी कि 10 नवंबर के दिन किया जाएगा। तो आप लोग इसमें बढ़ चढ़ कर रजिस्ट्रेशन करें और कैश जीतने के लिए तैयार हो जाएं। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने खबरों की ओर। धन्यवाद।
गढ़वा मंझियावा रोड को मिलेगा नेशनल हाईवे का दर्जा, वाराणसी जाना होगा और आसान। झारखंड की एक और सड़क को नेशनल हाईवे का दर्जा दिया जाएगा। गढ़वा मंझियाव काली तक की मेजर जिला सड़क को एनएच का दर्जा दिलाने के लिए प्रयास तेज कर दिए गए हैं। भारत सरकार ने भी इस महत्वपूर्ण रोड को एनएच घोषित करने के लिए अपनी सहमति दी है। पथ निर्माण विभाग के सचिव सुनील कुमार ने बताया है कि इस संबंध में भारत सरकार से एक पत्र आया है, इसमें बिहार का कुछ हिस्सा शामिल है। इस मामले पर भारत सरकार राष्ट्रीय राजमार्ग मंत्रालय के अधिकारियों से बात चल रही है। मिली जानकारी के अनुसार सब कुछ ठीक रहा तो यह रोड जल्द ही नेशनल हाईवे कहलाएगा। इस रोड के बन जाने से बिहार यूपी जाना और जो है आसान होगा, वाराणसी भी सीधा जुड़ जाएगा। अभी वाराणसी जाने के लिए औरंगाबाद होकर जाना पड़ता है, लेकिन इस रोड को एनएच का दर्जा मिल जाने और फोर लेन में डेवलप करने से आवागमन काफ़ी आसान हो जाएगा, दूरी भी काफ़ी घट जाएगी। पीएम मोदी के झारखंड दौरे से पहले अधिकारी हुए एक्टिव, मुख्य सचिव और डीजीपी के नेतृत्व में हाई लेवल टीम ने किया खूंटी दौरा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रस्तावित खूंटी दौरे को लेकर राज्य के मुख्य सचिव Sukhdev Singh, DGP Ajay Kumar Singh, IG, DIG समेत राज्य के कई विभागीय अधिकारी खूंटी पहुंचे। यहां उन्होंने अस्थायी हेलीपैड और बिरसा कॉलेज स्थित फुटबॉल स्टेडियम निर्माण कार्य का जायजा लिया, साथ ही कचहरी मैदान का भी निरीक्षण किया। पीएम मोदी के दौरे से पहले सचिव स्तरीय पदाधिकारियों ने जिले के अधिकारियों को निर्माण कार्य को लेकर कई दिशा निर्देश दिए। उन्होंने साथ समय सभी निर्माण कार्य और सौंदर्यीकरण के काम को पूरा करने का भी निर्देश दिया। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने धीमी गति से हो रहे निर्माण कार्य पर नाराजगी जताई। बिरसा कॉलेज परिसर स्थित फुटबॉल ग्राउंड का निरीक्षण के पश्चात राज्य के मुख्य सचिव और डीजीपी समेत विभागीय अधिकारी बिरसा मुंडा के जन्मस्थली उलीहातू पहुंचे। एसीबी की टीम ने घूस लेते किया गिरफ्तार। एलआरडीसी के पेशकार ने मांगे थे पांच हजार घूस, रंगे हाथ हुआ गिरफ्तार। भ्रष्टाचार के खिलाफ पलामू एसीबी टीम ने बुधवार को लातेहार में बड़ी कार्रवाई की है। एसीबी की टीम ने भूमि उप समाहर्ता लातेहार एलआरडीसी के पेशकार विपिन किशोर एक्का को पांच हजार रुपये रिश्वत लेते रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। एसीबी की टीम
बारह बजे कार्यालय पहुंची। आवेदक शंकर राम द्वारा पेशकार को पाँच हजार रुपये नगद दिया गया। जैसे ही पेशकार घूस के पैसे को पैकेट में डाला, एसीबी की टीम रंगे हाथ पकड़ लिया। गिरफ्तार करने के बाद पेशकार विपिन किशोर एक्का को जो है पहाड़पुरी स्थित सरकारी क्वार्टर ले गई, जहां जांच के दौरान टीम अपने साथ पलामू ले गई। इधर एसीबी टीम की कार्रवाई से सरकारी कार्यालय के कर्मियों में हड़कंप मच गया है। घर में रेफ्रिजरेटर रखने वालों, ढाई एकड़ जमीन के मालिक और मछली पकड़ने वाली नाव रखने पर नहीं मिलेगा अबुआ आवास योजना का लाभ। अबुआ आवास योजना का लाभ निर्धारित शर्तों पर खरे उतरने वालों को ही मिलेगा। इस संबंध में मंत्रिपरिषद की स्वीकृति हेतु संलेख तैयार कर लिया गया है। इसके मुताबिक वित्त वर्ष 2023-24 में इस योजना का प्रारंभ होगा। योजना के तहत तीन कमरों का पक्का मकान और रसोई घर बनाया जाएगा। इसका क्षेत्रफल इकतीस वर्ग मीटर होगा। पीएम आवास योजना की तुलना में इस स्कीम के लिए राज्य सरकार चयनित लाभुकों को दो लाख रुपए दिए जाएंगे। आगामी तीन वर्षों में 2023-26 में इसके अंतर्गत कुल जो है आठ लाख इकाई आवास आवंटित किए जाएंगे। पहले वित्त वर्ष 2023-24 में इसके लिए दो लाख, इसके अगले साल में साढ़े तीन लाख और फिर जो है ढाई लाख लोगों को आवास दिया जाएगा। इस अवधि में इस पर सोलह हजार तीन सौ बिरासी करोड़ रुपए खर्च होंगे। ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले ऐसे गरीब और गृह विहीन लोगों को राज्य सरकार अबुआ आवास योजना का लाभ दिया जाना है। इसके तहत कच्चे घरों में रहने वाले जो है आवास विहीन एवं निराश्रित परिवार, कमजोर जनजाति समूह के परिवार, प्राकृतिक आपदा के शिकार परिवार, कानूनी तौर पर रिहा किए गए जो है अबुआ मजदूर सहित अन्य जो है जरूरतमंदों को इसका लाभ मिलेगा। पात्रता के लिए अलग अलग जो है पैरामीटर के आधार पर अंक जो है तय होंगे, जिनके अधिक अंक होंगे उन्हें जो प्राथमिकता मिलेगी। हाईकोर्ट ने ईडी से मांगा जवाब। जेल में बंद व्यवसायी विष्णु अग्रवाल और प्रेम प्रकाश ने दायर की है जमानत याचिका। अब दिसंबर में सुनवाई। जमीन घोटाला मामले में जेल में बंद व्यवसायी विष्णु अग्रवाल और ब्रोकर प्रेम प्रकाश की जमानत याचिका पर सुनवाई करते हुए ईडी के जवाब मांगा है। वहीं इन दोनों की जमानत याचिका पर सुनवाई के लिए अलग अलग तारीख दी है। व्यवसायी विष्णु अग्रवाल और ब्रोकर प्रेम प्रकाश ने हाईकोर्ट में अलग अलग परिस्थितियों का हवाला देते हुए जमानत की अर्जी लगा रखी है। बुधवार को उनकी अर्जी पर सुनवाई की गई। व्यवसायी विष्णु अग्रवाल और ब्रोकर प्रेम प्रकाश की ओर से दायर याचिका पर जस्टिस दीपक रोशन की अदालत में सुनवाई हुई। सुनवाई में अदालत ने प्रेम प्रकाश की जमानत पर ईडी को जवाब दाखिल करने के लिए कहा है। अदालत ने समय देते हुए मामले की अगली सुनवाई तेरह दिसंबर निर्धारित की है। वहीं विष्णु अग्रवाल की जमानत याचिका पर भी कोर्ट ने ईडी को जवाब दाखिल करने को कहा है। वहीं विष्णु अग्रवाल के मामले में सुनवाई के लिए ग्यारह दिसंबर की तिथि निर्धारित की गई है। अब इंस्पेक्टर जल्द बनेंगे डीएसपी। झारखंड हाईकोर्ट ने प्रोन्नति पर लगी रोक हटाई। झारखंड उच्च न्यायालय ने प्रोन्नति पर लगी रोक वापस ले ली है। इकतीस अक्टूबर को ही न्यायालय ने अपने आदेश जारी कर प्रोन्नति पर रोक लगा दी थी। इसके बाद पदाधिकारियों के हित को ध्यान में देखते हुए प्रोन्नति के बिना सेवानिवृत्त होने जा रहे पदाधिकारियों की स्थिति से अवगत होने के बाद हाईकोर्ट ने 7 नवंबर को आदेश जारी कर रोक वापस ले ली। हाईकोर्ट ने अपने आदेश में लिखा है कि कोर्ट के अंतिम आदेश से प्रोन्नति प्रभावित होगी। हाईकोर्ट की रोक वापसी के बाद अब पुलिस इंस्पेक्टर से डीएसपी रैंक में प्रोन्नति का रास्ता साफ हो गया है। बताया जा रहा है कि बहुत जल्द ही जेपीएससी बोर्ड की बैठक होगी, जिसमें डीएसपी के तिरानवे पदों के लिए भेजी गई पुलिस इंस्पेक्टर के एक सौ छियासी नामों की सूची पर विचार होगा।
देशभक्ति गीतों की धुन पर बैंड प्रस्तुति देंगे छात्र। खेलगांव में होगी राज्य स्तरीय इंटर स्कूल बैंड प्रतियोगिता, आम लोग भी ले सकेंगे आनंद। राज्य के सभी सरकारी और निजी स्कूलों के बच्चों के लिए राज्य स्तरीय इंटर स्कूल बैंड प्रतियोगिता होने जा रहा है। इसका आयोजन स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग कर रहा है। यह प्रतियोगिता 16 और 17 नवंबर को दिन के 11 बजे से होगा। प्रतियोगिता रांची के बिरसा मुंडा एथलेटिक्स स्टेडियम खेलगांव में आयोजित किया जाएगा। इसमें राज्य के सभी सरकारी एवं निजी स्कूलों के जिला स्तरीय विजयी टीमें देशभक्ति की धुन में मनमोहक बैंड प्रस्तुति देंगे। इस प्रतियोगिता में छात्र और छात्राओं का अलग अलग ग्रुप होगा। राज्य स्तरीय प्रतियोगिता में शामिल होने के लिए प्रत्येक जिले से एक बेस्ट बैंड का चयन किया जाएगा। एक टीम में 25 सदस्य होंगे। हर टीम को बैंड प्रस्तुति के लिए अधिकतम सात मिनट का समय मिलेगा। विजयी दल का चयन सशस्त्र जो है सैन्य बल, केंद्रीय सुरक्षा बल और राज्य पुलिस बल से जुड़ी जो है निर्णायक मंडली करेगी। प्रतिभागियों को रांची में रहने खाने की व्यवस्था रहेगी।
झारखंड में सरकारी स्कूल के बच्चे बेहाल, बैंक खाता नहीं खुलने से नहीं मिल पा रहा सरकारी योजनाओं का लाभ। राज्य सरकार ने सरकारी स्कूलों की शैक्षणिक गुणवत्ता में सुधार के लिए कई कदम उठाए हैं। स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को सरकार द्वारा दी जाने वाली विभिन्न योजनाओं का लाभ समय पर मिले, इसके लिए भी प्रयास किए गए हैं, लेकिन इन दिनों योजनाओं का लाभ मिलना मुश्किल हो गया है। बच्चों और उनके अभिभावकों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। दरअसल राज्य सरकार ने स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के लिए अपना बैंक खाता रखना अनिवार्य कर दिया है। बैंक खाता खोलने के लिए आधार कार्ड अनिवार्य है और आधार के लिए नगर पालिका द्वारा जारी प्रमाण पत्र आवश्यक है। ऐसे में उन अभिभावकों की परेशानी बढ़ गई है जिनके पास अपने बच्चों का जन्म प्रमाण पत्र नहीं है। ऐसे बच्चों को सरकारी योजना का लाभ मिलने में काफ़ी परेशानी हो रही है।
धनबाद में 11 सूत्री मांगों को लेकर झारखंड राज्य अराजपत्रित कर्मचारी महासंघ का धरना 4 दिसंबर को रांची में होगा धरना प्रदर्शन। झारखंड राज्य अराजपत्रित कर्मचारी महासंघ के द्वारा 11 सूत्री मांगों को लेकर बुधवार को रणधीर वर्मा चौक पर धरना कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें जिले भर के हजारों की संख्या में स्वास्थ्य कर्मचारियों, सहिया साथी, एनएचएम कर्मचारी, पोषण सखी सहित विभिन्न संगठनों से जुड़े कर्मचारियों का जुटान हुआ। इससे पहले एक विशाल महारैली का आयोजन किया गया। रैली हीरापुर हटिया होते हुए रणधीर वर्मा चौक पहुंचकर धरना प्रदर्शन किया। इस धरना प्रदर्शन में निरसा के पूर्व विधायक अरूप चटर्जी भी शामिल हुए। जिले में आंदोलन का नेतृत्व कर रहे महासंघ की संघर्ष समिति के अध्यक्ष सह चिकित्सा संघ के राज्य महासचिव संजोत कुमार सहाय ने बताया कि ग्यारह सूत्री मांगों को लेकर विशाल महाधरना और रैली का आयोजन किया गया। इस धरना के माध्यम से कर्मचारियों के लिए हो रही समस्याओं से सरकार को अवगत कराने के लिए की जा रही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सरकार में आने से पहले सभी सहिया साथियों और स्वास्थ्य कर्मचारियों से वादा किया था कि उनकी मांगों को पूरा किया जाएगा, लेकिन अब तक उनकी मांगों को पूरा नहीं किया गया है। मुख्य मांगों में तृतीय वर्ग के राज्यकर्मियों का न्यूनतम ग्रेड पे चौबीस सौ रुपये किया जाए, चतुर्थ वर्ग के कर्मचारियों को तृतीय वर्ग के रिक्त पड़े पदों के 50 प्रतिशत पर पदोन्नति दी जाए। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि हमारी मांगें पूरी नहीं की जाती है तो 4 दिसंबर को रांची में मुख्यमंत्री झारखंड सरकार के समक्ष धरना प्रदर्शन किया जाएगा। जेएमएम की पीएम मोदी से एचईसी को बचाने का आग्रह, बकाया 36 लाख करोड़ की भी मांग। झारखंड मुक्ति मोर्चा जेएमएम ने पीएम नरेंद्र मोदी से एचईसी को बचाने की अपील की है। साथ ही केंद्र के पास झारखंड की बकाया राशि देने की भी डिमांड की है। केंद्रीय कार्यालय रांची में बुधवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में झामुमो के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि 15 नवंबर को झारखंड के स्थापना दिवस पर पीएम के आगमन का बेसब्री से इंतजार है। ऐसे मौके पर उन्हें चाहिए कि वे एचईसी को बचाने की पहल भी करें। देश के पहले पीएम नेहरू और इस राज्य की माटी के लाल इंजीनियर कार्तिक उरांव ने जिस औद्योगिक संस्थान को खड़ा किया था, उस भाजपा के शासनकाल में पिछले 10 सालों में बर्बाद कर दिया गया। नतीजा यह है कि पिछले दो से तीन सालों से एचईसी के कर्मी जो है मरणासन स्थिति में हैं। एचईसी के जो है उद्धार के अलावा झारखंड का जो केंद्र के पास 36 लाख करोड़ बकाया है उसे भी वे दिलाएं। आदिवासी मूलवासियों के लिए जो राज्य सरकार की योजनाएं हैं उसे पूरा करने में मदद करें।
पलामू में उग्रवादियों के विरुद्ध चलेगा विशेष अभियान, क्राइम मीटिंग में बोली एसपी रेशमा रमेशन। पलामू में उग्रवादियों के खिलाफ कार्रवाई के लिए विशेष अभियान चलेगा। बुधवार 8 नवंबर को पुलिस अधीक्षक कार्यालय में एसपी रेशमा रमेशन ने बुधवार को पुलिस अधिकारियों के साथ अपराध गोष्ठी में यह बात कही। एसपी ने कहा कि उग्रवादियों के विरुद्ध कार्रवाई के दृष्टिकोण से मनातू, नावा बाजार, छतरपुर, नौडीहा एवं जो है हरिहरगंज में विशेष अभियान चलाया जाएगा। उन्होंने कहा कि कुछ ऐसे भी मामले हैं जिसके आरोपी झारखंड से भागकर दूसरे राज्यों में छिपे हुए हैं। उनकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस महानिरीक्षक से अनुमति लेकर संबंधित राज्यों में जाकर अविलंब कार्रवाई की जाए। हत्या के जिन कांडों का उद्भेदन अभी तक नहीं हो पाया है उन मामलों में भी तत्काल कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। कहा कि संबंधित अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी एवं अन्य जो प्रभारी विशेष रूप से इस पर ध्यान दे और सभी केस का खुलासा करें।
पूर्व सीएम मधु कोड़ा को झारखंड हाईकोर्ट से बड़ी राहत, मनी लॉन्ड्रिंग केस में निचली अदालत की कार्रवाई पर लगाई गई रोक। पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा को झारखंड हाईकोर्ट से बड़ी राहत मिली है। अदालत ने उनके खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में निचली अदालत की कार्रवाई पर रोक लगा दी है। साथ ही लोअर कोर्ट रिकॉर्ड भी मांगा है। इस मामले में ईडी ने साल 2018 में मधु कोड़ा और अन्य के खिलाफ मामला दर्ज किया गया था। इसके खिलाफ पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा ने हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की थी।
प्रदेश में 1250 वित्त रहित संस्थानों में शैक्षणिक हड़ताल, पठन पाठन ठप। राज्य के 1250 वित्त रहित इंटर कॉलेज, उच्च विद्यालयों, संस्कृत विद्यालयों और मदरसा कॉलेजों में कार्यरत दस हजार से ज़्यादा शिक्षक कर्मी बुधवार को शैक्षणिक हड़ताल पर रहे। इससे संस्थानों में पठन पाठन ठप रहा। वित्त रहित शिक्षा कर्मियों ने शैक्षणिक हड़ताल के साथ साथ स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के पदाधिकारियों का संस्थानों के मुख्य द्वार पर पुतला भी फूंका। शैक्षणिक हड़ताल वित्त रहित शिक्षक कर्मियों को राज्य कर्मी का दर्जा देने और अनुदान की राशि चौगुना करने के प्रस्ताव को मंत्रिपरिषद में भेजने की मुख्य मांग को लेकर की गई। अब आगे मोर्चा की ओर से 30 नवंबर को राजभवन के समक्ष धरना प्रदर्शन के बाद राज्यपाल को ज्ञापन सौंपा जाएगा। तीन माह में सहमति नहीं हुई है। अजब गजब इश्क, प्रेमिका की शादी रुकवाने के लिए सिरफिरे प्रेमी ने वायरल कर दी अश्लील तस्वीर, गिरफ्तार। गोड्डा के मुफस्सिल थाना क्षेत्र से एक सनसनीखेज मामला सामने आया है। यहाँ एक सिरफिरे प्रेमी ने अपनी प्रेमिका की शादी कहीं और तय हो जाने के बाद उसकी आपत्तिजनक तस्वीर फेसबुक पर वायरल कर दी, जिसके बाद नाबालिग लड़की ने खुद इसकी शिकायत थाने में जाकर की। पुलिस ने अपनी जांच में मामले को सच पाकर तुरंत लड़के को गिरफ्तार कर लिया है। मामला मुफस्सिल थाना के एक गांव का है। यहां अपनी प्रेमिका की शादी कहीं और तय हो जाने से नाराज युवक ने अपनी प्रेमिका की तस्वीर को वायरल कर दिया। दरअसल दोनों प्रेम प्रसंग में थे। इस दौरान लड़की की शादी उसके परिजनों ने कहीं और तय कर दी। अपनी प्रेमिका का रिश्ता तुड़वाने के लिए उसने ऐसा किया। लड़की ने अपनी शिकायत में बताया है कि प्रेमी ने उससे संबंध बना लिया था, जिसके बाद पीड़िता का मेडिकल जांच भी कराई गई। मामले को लेकर पुलिस ने कहा है कि सन की प्रेमी को गिरफ्तार कर लिया गया है। लड़की की मेडिकल जांच करवाई गई है। रिपोर्ट आने के बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी। हजारीबाग पुलिस ने जब्त किया 1536 बोतल अवैध शराब, एक क्विंटल सब्जी भी मिली। झारखंड की हजारीबाग पुलिस ने सीमा पार अवैध शराब की तस्करी करने वाले गिरोह का पर्दाफाश किया है। 1536 बोतल शराब पिकअप वैन में छिपाकर ले जाई जा रही थी। पिकअप वैन में 500 किलो बैंगन और 500 किलो बंद गोभी भी बरामद किया गया है। एसपी ने बताया है कि गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने उक्त कार्रवाई की है। ये सभी सामग्री बिशुनगढ़ थाना क्षेत्र से बरामद की गई है। एसपी ने बताया है कि गुप्त सूचना के आधार पर बिशुनगढ़ एसडीपीओ के नेतृत्व में एक टीम का गठन किया गया था। पुलिस बल ने डुमरिया टांड मोड़ के पास पहुंचकर संदिग्ध वाहन को पकड़ा तो उसमें से अवैध शराब मिली। वाहन में अवैध ढंग से 500 किलो बैंगन और 500 किलो बंद गोभी की भी तस्करी हो रही थी। झारखंड में एनआईए कर रही असुरक्षित महसूस, गृह मंत्रालय को पत्र लिखा, मांगी सुरक्षा। ईडी के बाद अब राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए खुद को झारखंड में असुरक्षित महसूस कर रही है। इसे लेकर उन्होंने गृह मंत्रालय को पत्र लिखा है, जिसमें एनआईए ने अपने ऑफिसर्स और पदाधिकारी की सुरक्षा का मामला उठाया है। एनआईए के अधिकारियों द्वारा कहा गया है कि वह राज्य में पीएलएफआई, नक्सली संगठन जैसे गंभीर मुद्दों पर जांच कर रहे हैं। जांच के सिलसिले में अधिकारियों को सुदूर गांव भी जाना पड़ता है। ऐसे में ये संगठन
एनआईए अधिकारियों को अपना शिकार बना सकते हैं। वहीं एनआईए के पत्र के बाद केंद्रीय गृह मंत्रालय ने झारखंड सरकार के मुख्य सचिव व गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के अपर मुख्य सचिव को पत्र लिखकर सुरक्षा व्यवस्था पुख्ता करने के लिए कहा गया है। अब सरकार के स्तर पर इस पर विचार किया जा रहा है। बहुत जल्द सुरक्षा ऑडिट के बाद एनआईए की सुरक्षा भी बढ़ाई जाएगी।